शादीशुदा महिला, लड़का, लड़की आपकी मोहब्बत में बेचैन हो जाएगी, आपके प्यार में तड़पने लगेगा, तड़पने लगेगी। जी हाँ मेरे भक्तों, यदि आप किसी से सच्ची मोहब्बत करते हैं, सच्चा प्यार करते हैं और वह स्त्री पुरुष आपसे प्यार नहीं करता या नहीं करती, आप चाहते हैं कि वह भी आपसे प्यार करने लगे, तो आज हम आपके लिए बहुत ही पावरफुल और एक चमत्कारी वशीकरण, असली अमल, असली वजीफा आज हम आपको बताएंगे। यदि आप वशीकरण कर करके थक चुके हैं और आपको सफलता नहीं मिल पा रही है, तो आज हम आपके लिए बहुत ही चमत्कारी विधि, चमत्कारी वजीफा आज हम आपको बताएंगे, जिसको यदि आप अच्छे से समझ लेते हैं और जैसे जैसे हम बता रहे हैं वैसे वैसे इस विधि को आप कर देते हैं, तो यकीन मानिए पल भर में ही किसी भी लड़का लड़की को अपनी मोहब्बत में बेचैन कर सकते हैं, अपनी मोहब्बत में उसको तड़पा सकते हैं, अपने प्यार में उसको गुलाम बना सकते हैं। आप जैसे जैसे उससे चाहेंगे वह वैसे वैसे करने लगेगा, करने लगेगी। हमेशा हमेशा के लिए वह आपके वश में हो जाएगा, गुलाम हो जाएगा, गुलाम हो जाएगी। कोई भी इसको कर सकता है, किसी के लिए भी कर सकते हैं, घर बैठे बिल्कुल मुफ्त में कर सकते हैं। फिर चाहे वह स्त्री पुरुष कोई आपका पति हो, पत्नी हो, गर्लफ्रेंड हो, बॉयफ्रेंड हो, कोई भी हो, किसी के लिए भी आप इसको कर सकते हैं और अपनी मोहब्बत में उसको तड़पा सकते हैं, अपने पास बुला सकते हैं, अपने करीब उसको ला सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ इसको कैसे और किस प्रकार से करना है। ना ही उस व्यक्ति को आपको कुछ खिलाना पिलाना है, ना ही आपको उसके समीप जाना है, फिर भी आप उसको अपने वश में कर सकते हैं, अपना गुलाम उसको बना सकते हैं। तो चलिए मैं बताता हूँ, ध्यान से देखिएगा। यह विधि आपको शनिवार और मंगलवार, हफ्ते में दो दिन इस विधि को आप कर सकते हैं। वैसे तो किसी भी दिन किया जा सकता है, लेकिन इन दो दिनों में करेंगे तो मैं गारंटी देता हूँ आपको हंड्रेड परसेंट इसमें सफलता मिल जाएगी। ठीक है, आपको करना क्या है ध्यान से देखिएगा। इस तरह से आपको एक कोरा कागज़ ले लेना है। ठीक है, कोरे कागज़ पर आपको सबसे पहले इस तरह से सात सौ छियासी लिख देना है। ये उर्दू में हमने लिखा है, ठीक है, आप अपनी भाषा में भी लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। इस तरह से आपको एक बॉक्स बनाना है, ठीक है, ध्यान से देखिएगा जिससे कि कहीं पर आपसे कोई गलती न हो जाए। तो आपको इसके अंदर पहले इस तरह से ट्रायंगल शेप्स बना देनी है, फिर ये अंक लिखने हैं। ठीक है, आपको अगर ये नहीं पता है कि हमने ये क्या लिखा है तो जैसे जैसे हमने लिखा है सिर्फ वैसे वैसे आपको लिख देना है। इस तरह से आपको बना लेना है। बनाने के बाद आपको उसका नाम लिखना है जिसको भी आप अपने वश में करना चाहते हैं, एक तरफ, ठीक है, इधर और इधर लिख देना है आपको हुब।
ठीक है, ये लिखना है हुब। ये बनकर के तैयार हो गया है, सिर्फ आपको इतना सा बनाना है। बनाने के बाद आपको क्या करना है, मान लिया ये जो है आपने इसके ऊपर बनाया है, ठीक है। बनाने के बाद इसको इस तरह से मोड़ लेना है, छोटा सा इसको बना लेना है इस तरह से। अब इसको आपको अपनी बाजू में या अपनी कलाई में कहीं पर भी आपको बांध लेना है, या फिर इसको आप अपने पर्स में भी रख सकते हैं। पाँच से सात घंटे के लिए इसको आपको अपने पास रखना है, ठीक है। सात घंटे के बाद आपको अपने सर से फिर इसको सात बार इस तरह से घुमाना है। घुमाने के बाद इसको ले जा कर के कहीं सुनसान जगह पर या तो मिट्टी में दबा देना है, या साफ बहता हुआ पानी मिले तो आपको पानी में छोड़ देना है। बस इतना सा कार्य आपको करना है। इतना करने के बाद आप देखेंगे जिसके लिए भी यह विधि आपने की थी वह आपकी मोहब्बत में बेचैन हो जाएगी, तुरंत आपके पास चलाएगा, चली आएगी, आपसे संपर्क बनाने की कोशिश करेगा, करेगी।